नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। कृषि कानूनों के विरोध में किसानों ने ट्रैक्टर रैली निकाली है। इस दौरान किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ खूब नारे लगाए। इससे पहले किसान संगठनों द्वारा एक सभा भी आयोजित की गई है, जिसमें Congress प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह और Harish rawat सहित अन्य Congress नेता मौजूद रहे हैं। इसके बाद किसान रैली निकाली गई है, जिसमें ऊधम सिंह नगर जिले के किसान मौजूद रहे। क्षेत्र भर में किसान अपने अपने ट्रैक्टर लेकर मंडी समिति परिसर पहुंचे। कोविड काल के दौरान एहतियात बरतने के तौर पर देश के तमाम स्कूलों को बंद कर दिया गया था, जिसके चलते छात्रों के सामने पढ़ाई की समस्या आ खड़ी हुई थी, जिसको लेकर केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर Ramesh Pokhriyal nishank ने कहा कि कोविड काल में भारत एकमात्र ऐसा देश रहा है जिसने सुरक्षा और एहतियात के तौर के साथ साथ 33 करोड़ छात्रों को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए शिक्षा देने का काम किया है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि कोविड काल में जिन लोगों के पास इंटरनेट नहीं था, उनके लिए भी Diksha पोर्टल के जरिए शिक्षा को पहुंचाने का काम किया गया। देहरादून में धूप खिलने से लोगों ने राहत की सांस ली है। उत्तराखंड मौसम विज्ञान केंद्र ने राज्य में मौसम ठीक रहने की संभावना जता दी है। राज्य के मैदानी क्षेत्रों में कुछ भागों में सुबह के समय खासकर हरिद्वार और ऊधम सिंह नगर जिले में मध्य कोहरा छाए रहने के आसार है। बारिश और कोहरे के बाद मसूरी में चार दिन बाद धूप निकली है। मौसम साफ रहने से दिन भर लोग गुनगुनी धूप का आनंद लेते हुए नजर आए। उत्तराखंड शिक्षा विभाग की ओर से शिक्षा सत्र 2021-22 में अवकाश का वार्षिक कैलेंडर जारी किया गया, जिसके तहत राज्य के सरकारी स्कूलों में 48 दिन ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन अवकाश रहेंगे। वहीं पर्वतीय क्षेत्र में स्कूलों में 244 दिन और मैदानी क्षेत्र में स्कूलों में 240 दिन पढ़ाई होगी। प्रदेश में 5000 फीट या इससे कम ऊंचाई पर स्थित स्कूलों को ग्रीष्मकालीन स्कूलों की श्रेणी में रखा गया है, जबकि 5000 फीट से अधिक ऊंचाई पर स्थित स्कूलों को शीतकालीन स्कूलों की श्रेणी में रखा गया। उत्तराखंड के सभी जिलों में कोरोना टीकाकरण का अभ्यास किया गया। तेरह जिलों के कुल 130 अस्पतालों में मॉक ड्रिल के जरिए तैयारियों को परखा गया है। इसके साथ ही मॉक ड्रिल की रिपोर्ट केंद्र सरकार को भी भेजी जाएगी। टीकाकरण अभियान के बाद जिला और स्टेट टास्क फोर्स की बैठक भी होगी। राज्य में टीकाकरण के नोडल अफसर सोनिका ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की बैठक ली है। उन्होंने बताया कि टीकाकरण अभियान की मॉनिटरिंग की जाएगी और इसके लिए अधिकारियों को भी तैनात किया गया है। हर जिले के लिए नोडल अफसरों की तैनाती की गई। और वहीं हरिद्वार कुंभ से पहले मकर संक्रांति स्नान के रूप में पुलिस की पहली परीक्षा होने जा रही है। पुलिस मकर संक्रांति पर पाँच से दस लाख की भीड़ जुटने की संभावना भी जता रही है। डीजीपी अशोक कुमार के मुताबिक मकर संक्रांति पर प्रतिवर्षीय लाखों की भीड़ स्नान के लिए हरिद्वार में जुटती है। इस साल चूंकि कुंभ भी है, इसलिए कोरोना के बावजूद मकर संक्रांति पर ठीक ठाक भीड़ जुटने की उम्मीद है। लालकुआं में जर्जर हो चुकी कई दशक पुरानी बिल्डिंग में पशु चिकित्सालय चलाया जा रहा है, जिससे किसी भी समय कोई बड़ा हादसा हो सकता है। ग्रामीणों ने इसकी शिकायत अधिकारियों से भी की है, लेकिन उसके बाद भी अधिकारी किसी भी तरीके की कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। लालकुआं में अखिल भारतीय किसान महासभा ने शहीद स्मारक में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया है, जिसमें व्यापक पैमाने पर किसानों की भागीदारी हुई। धरने की शुरुआत किसान आंदोलन में शहीद हुए किसानों को श्रद्धांजलि अर्पित करके की गई है। धरने के माध्यम से मांग की गई है कि मोदी सरकार तत्काल प्रभाव से किसान विरोधी कानूनों को वापस लेने के लिए संसद का आपातकालीन सत्र बुलाए।
फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहे। नमस्कार।